आज की यह वीडियो JavaScript सीरीज की Lecture no. 37 होने वाली है, जिसमें मैं आपको keyboard events के बारे में बताऊंगा। कीबोर्ड्स events कौन-कौन से हैं, उनकी प्रॉपर्टीज और उनके मेथड्स भी होते हैं, उनके बारे में भी हम इस वीडियो में जानेंगे। अपनी पिछली वीडियो यानी कि Lecture no. 36 में मैंने आपको mouse events के बारे में बताया था। अगर आपको वह वीडियो देखनी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। Jai_Hind दोस्तों, मेरा नाम है nirbhay और प्लीज वीडियो को LIKE और SHARE कर दीजिएगा और ऐसी ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करना मत भूलिएगा, क्योंकि तभी आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचती है और मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लेके आता रहता हूं। अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, mouse events में हमने क्या जाना था कि ऐसे events जो कि आपके माउस से ट्रिगर होते थे, जैसे कि जब आप माउस का व्हील को स्क्रॉल करते थे तो events ट्रिगर होता था, जब आप माउस के राइट क्लिक या लेफ्ट क्लिक को आ, प्रेस करते थे तो भी इवेंट आपका जो था वो ट्रिगर होता था। लेकिन वहीं पर कीबोर्ड्स events भी आपके JavaScript में कुछ events होते हैं, जैसे कि आपने कोई की को प्रेस किया, आपने की को प्रेस करे रखा या आपने की को रिलीज कर दिया, या फिर आपने ऑल्ट की दबाई या फिर आपने कंट्रोल की दबाई। जैसे कि आपने देखा होगा ना कि कई बार आपके कंपटीशन प्रोग्रामिंग होती है और कई बार आपके इंटरव्यूज होते हैं जो कि ऑनलाइन लिए जाते हैं। सो वहां पर एक कंडीशन होती है कि आप भाई कंट्रोल की को नहीं दबाएंगे, क्योंकि कंट्रोल सी से कॉपी हो जाता है ना। सो कंट्रोल की को आप नहीं दबाएंगे, अगर आप दबाएंगे तो आप बाहर हो जाएंगे उस कॉम्पिटिशन से। सो वो सभी काम आपका कीबोर्ड इवेंट से पॉसिबल हो पाता है। सो वही हम इस वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले यहां पर मेरे पास दो फाइल है, home dot H T M L और home dot J S. J S की जो भी कोडिंग होगी उसको हम सेपरेट रखेंगे, हमारी पुरानी कोडिंग है इसको रिमूव कर देते हैं और एच टी एम एल का आपका यहाँ पर रहेगा। और ये जो आपकी होम डॉट जे एस है उसको हमने सोर्स एट्रीब्यूट की मदद से, स्क्रिप्ट टैग की मदद से यहाँ पर कनेक्ट किया हुआ है एच टी एम एल से। क्लियर है? अब जो इसका आउटपुट आ रहा है फिलहाल हमारा वो क्या आ रहा है वो आप देख लीजिए। मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूं। यहां पर आपको keyboard events और यहां पर एक इनपुट फील्ड आपको देखने को मिलेगा इस प्रकार से। अब ये इनपुट फील्ड किस प्रकार से काम करेगा इस वीडियो में वो आप समझिएगा। इनपुट फील्ड का यहां पर मैंने आईडी इनपुट दिया हुआ है, टाइप यहां पर टेक्स्ट दिया हुआ है और पैराग्राफ का आईडी मैंने यहां पर पैर लिया हुआ है, लेकिन कुछ भी पैराग्राफ नहीं लिखा हुआ है। अब यहां पर कुछ events आते हैं कीबोर्ड के, जैसे कि onkeydown, onkeyup और ऑन की प्रेस। ये तीन बहुत महत्वपूर्ण events होते हैं कीबोर्ड्स के। अब यहां पर जब हम onkeydown की बात करते हैं तो उसका मतलब सीधा सीधा ये होता है कि मान लीजिए आपके कीबोर्ड में एन जो है वो एक की है, एन की होती है, जैसे आई ओ पी ये भी की होती है। सो एन जो की है वो आपने प्रेस की और प्रेस करने के बाद आपकी उंगली अभी उसी पर है, आपने अभी तक की को दबाया हुआ है। सो वह क्या कहलाएगा आपका onkeydown. जब आप उस की को बिल्कुल छोड़ देंगे, रिलीज कर देंगे, समझ रहे ना, एक बार आपने एन पर क्लिक किया और एकदम उसने आपने उंगली को रिलीज कर दिया, जब आप रिलीज करेंगे उसे कहेंगे ऑन की अप। और यहां पर एक और आता है ऑन की प्रेस। इन दोनों को यानी कि डाउन और अप को मिलाकर जो बनता है वो ऑन की प्रेस बनता है। क्लियर है? तो यहां पर एक एक करके हम समझते हैं। सबसे पहले जो इवेंट लगाते हैं वो लगाते हैं हम यहां पर onkeydown इस प्रकार से।
और इक्वल लगाकर डबल कोट्स आपको लगाना होता है। देन आप यहाँ पर कोई भी फंक्शन को कॉल कर सकते हैं जो भी आप बनाएंगे अपनी उसमें आ, फाइल में होम डॉट जे एस में। तो यहाँ पर मैं फंक्शन का नाम लिख देता हूँ, सपोज कीजिए की डाउन इस प्रकार से, क्योंकि ये फंक्शन है, ब्रैकेट को यहाँ पर ऑन और ऑफ कर देते हैं इस प्रकार से। अब यहाँ पर बात ठीक है, की डाउन हमने एक फंक्शन बना लिया, लेकिन उसके की डाउन काम क्या करेगा वो हमें बताना होगा। तो फंक्शन को डिक्लेयर करते हैं, की डाउन उसका नाम है, ब्रैकेट को ऑन ऑफ करते हैं। अब यहाँ पर हमें करना क्या है कि जब भी हमारा की डाउन हो सो हम चाहते हैं कि पैराग्राफ में कुछ लिखा हुआ आ जाए, यहाँ पर पैराग्राफ में कुछ लिखा हुआ आ जाए। सो क्या करेंगे, document dot get element by ID इस प्रकार से, और कौन सी आईडी है पैराग्राफ की, वह आईडी आपकी पैर नाम से। So document dot element by ID double quotes में पैर यहाँ पर, और यहाँ पर डॉट इनर एच टी एम एल अगर आप चाहते हैं इनर एच टी एम एल यहाँ पर लिख सकते हैं इस प्रकार से, और डबल कोट्स में यहाँ पर आप लिख दीजिए कि की डाउन या कुछ भी आप लिख सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। सो यहाँ पर हमने क्या अप्लाई किया, एक हमने यहाँ पर ऑन की डाउन इवेंट को अप्लाई किया, देन की डाउन हमने फंक्शन कॉल किया, और की डाउन फंक्शन में हम इनर एच टी एम एल की मदद से पैराग्राफ के अंदर की डाउन को प्रिंट करेंगे। सो सेव करके रिफ्रेश करते हैं। अब देख लीजिए जैसे हम इनपुट फील्ड में कुछ भी लिखेंगे, हमने लिखा एन, जैसे ही हमने एन लिखा यहाँ पर की डाउन आपका लिखा हुआ आ गया, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर। अब मान लीजिए यहाँ पर की डाउन आपका प्रेस करने के बाद आ रहा है, आप चाह रहे हैं कि रिलीज करने के बाद आए, यानी कि जब आपने बटन दबाया और बटन जब आप छोड़ेंगे तब कोई भी इवेंट आपका अप्लाई हो, तो यहाँ पर आप onkeyup भी लिख सकते हैं। तो उसके लिए तरीका क्या है वो आप देखिए, यहाँ पर मैं लिख देता हूं onkeyup इस प्रकार से, और यहाँ पर हम एक फंक्शन कॉल करते हैं जिसको हम बनाएंगे अभी, यहाँ लिख देते हैं हम की अप इस प्रकार से, ठीक है। और हम की अप फंक्शन को यहां से पूरा कॉपी करते हैं की डाउन को और नीचे पेस्ट कर देते हैं, और डाउन की जगह हम लिख देते हैं की अप इस प्रकार से, और हम यहाँ लिख देते थे, हमने लिखा होता की डाउन, यहाँ लिख देते हैं हम अप इस प्रकार से। अब आप यहाँ पर देखिएगा, सेव कर दिया मैंने, और चलते हैं अपने ब्राउजर पे, और यहाँ पर मैं करता हूँ रिफ्रेश। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा कि मैं कोई भी कीबोर्ड पर एक की को पहले प्रेस करके रखूंगा, यानी कि डाउन करके रखूंगा, दबा के रखूंगा, छोड़ूंगा नहीं। जब मैं बोलूंगा रिलीज कर रहा हूं तब मैं उसे रिलीज करूंगा, और दोनों में आप अंतर देखिएगा। मैंने यहां पर एन को प्रेस करके रखूंगा, मैंने यहां पर एन को प्रेस करके रखा है, की डाउन यहां पर आपको देखने को मिला क्योंकि अभी आपका बटन जो वो दबा हुआ। जैसे ही मैं इसको रिलीज करूंगा यहां पर की अप आ जाएगा। सो ये होता है की डाउन और की अप में दोनों में डिफरेंस। जब आप की को रिलीज करेंगे तो की अप आपको देखने को मिलेगा। अब मान लीजिए की प्रेस, की प्रेस क्या होता है कि आपने डाउन भी किया और आपने अप भी कर दिया तो वो आपका की प्रेस कहलाता है। वो भी सिंपल है, इन दोनों को भी हम यहाँ से हटा देते हैं और यहाँ लिख देते हैं ऑन की प्रेस इस प्रकार से, और यहाँ पर हम लिख देते हैं इस फंक्शन का नाम की प्रेस, और फंक्शन है तो ब्रैकेट ऑन ऑफ। देन हम यहाँ पर होम डॉट जे एस पर जाते हैं और यहाँ पर हम इसको रिमूव करते हैं, यहाँ लिख देते हैं की प्रेस की प्रेस इस प्रकार से, और यहां पर हम लिख देते हैं, एक सेकेंड, की प्रेस, कंट्रोल से करते हैं सेव। अब कोई भी आप की को प्रेस कर दीजिए वो यहां पर इस प्रकार से दिखाएगा। अब यहां पर एक बात याद रखिए कि आपको अगर ये पता करना है कौन सी की आपने यहां पर प्रेस की है तो वो भी आप पता कर सकते हैं, प्रॉपर्टीज होती हैं वो हम समझेंगे। लेकिन आप यहां पर एक बात और समझिए कि मान लीजिए आपने ऑल्ट की को प्रेस किया, यहां पर मैं ऑल्ट की को प्रेस करता हूं, ऑन की प्रेस पे याद रखिएगा ऑल्ट की मैंने यहां पर प्रेस किया और यहां पर आपको देखिए कुछ भी नहीं दिखाया। लेकिन अगर हम onkeydown में यहां पर प्रेस करते ऑल्ट की को तो यहां पर यह इवेंट ट्रिगर हो जाता, लेकिन ऑन की प्रेस में नहीं हुआ। तो क्या सीखने को मिलता है कि ऑन की प्रेस इवेंट में ऑल्ट, कंट्रोल, शिफ्ट जैसी जो कीज है वो ट्रिगर नहीं हो पाती है हर बार। हर बार से मेरा मतलब है कुछ आपके जो ब्राउजर्स होते हैं वो सपोर्ट कर लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर नहीं करते हैं। सो ऐसे में जब भी आपको हर एक कीबोर्ड, आप चाहते हैं कोई भी की आपके प्रेस हो कीबोर्ड पे और तब आपका ट्रिगर हो आपका इवेंट, तो याद रखिएगा हमेशा आप onkeydown का ही इस्तेमाल कीजिएगा। सो ये तीनों इवेंट आपने समझ लिए, लेकिन यहाँ पर कुछ और आपकी प्रॉपर्टीज आती हैं। प्रॉपर्टीज कैसे कि ऑल्ट की, कंट्रोल की, शिफ्ट की, बिच, कोड और भी बहुत सारी आपकी प्रॉपर्टीज होती है, कुछ मेथड्स भी होते हैं जैसे कि गेट मॉडिफाइड। सो यहां पर उनका क्या रोल है वो आप समझिए कि आपने कोई बटन जो है, कोई की जो है वो तो प्रेस कर दी, लेकिन क्या वो ऑल्ट की तो नहीं है या क्या वो कंट्रोल की तो नहीं है। सो ये कैसे पता चलेगा, तो उसके लिए भी हम यहाँ पर जानते हैं। हम चलते हैं वापस अपने यहाँ पर कोड पर। अब यहाँ पर हमने लिखा है ना ऑन की प्रेस, यहाँ पर हम सबसे पहले तो onkeydown लिख देते हैं क्योंकि ऑल्ट की प्रेस में आपका नहीं मालूम पड़ेगा, डाउन में ही मालूम पड़ेगा। सो यहाँ लिख देते हैं हम की डाउन इस प्रकार से, की कैपिटल कर देते हैं। अब यहां पर एक चीज और समझिएगा, क्योंकि ये फंक्शन है की डाउन, यहां पर आप एक एज अ आर्ग्यूमेंट कुछ भी पास कर सकते हैं और हम यहां पर पास करेंगे क्या, इवेंट को पास करेंगे। क्लियर है। सो यहां पर आप कोई भी नाम रख सकते हैं, इवेंट नहीं रखना है, लेकिन हम इसे बोलते इवेंट है, आप चाहे तो कुछ भी नाम रख दीजिए। सो हमने यहाँ पर इवेंट पास कर दिया, वापस चलते होम पर, और जो हमारा फंक्शन उसका नाम हमारा अब क्या हो गया, की डाउन हो गया। और यहां पर हमने एक पैरामीटर रिसीव किया जिसका नाम हम इवेंट रख देते हैं। अब सबसे पहले हम ये जानेंगे, सबसे पहले हम क्या जानेंगे कि जो हमारा इवेंट है उसमें आखिर क्या क्या वैल्यू रिसीव हो रही है। सो हम क्या करते हैं, कंसोल कर देते हैं, कंसोल डॉट लॉग, और यहां हम कर देते हैं इवेंट को पास इस प्रकार से, और ब्रैकेट को कर देते हैं क्लोज, कि जब भी कोई की प्रेस होगी तो वहां इवेंट आपका फंक्शन में पास होगा, हम उसको रिसीव करेंगे और हम देखेंगे कि आखिर उस इवेंट में क्या क्या हमारे पास आया। कंट्रोल से करते हैं सेव, ब्राउजर पर चलते हैं, रिफ्रेश करते हैं, और यहां पर हमें क्या ऑन करना है, हमें यहां पर कंसोल को ओपन करना है। सो कंट्रोल शिफ्ट और आई को आप प्रेस कर दीजिएगा, कंट्रोल शिफ्ट और आई, सो आपको कंसोल जो वो ओपन हो जाएगा। क्लियर है।
इस प्रकार से। सो, यहां पर आप याद रखिएगा, जैसे मैं कुछ करूंगा तो ये कंसोल पर आपका प्रिंट देखने को मिलेगा। थोड़ा छोटा हो जाए मेरे भाई, ठीक है। अब मान लीजिए यहां पर मैंने कोई भी की को प्रेस किया, मैंने मान लीजिए ऑल्ट की को प्रेस किया, सो यहां पर कीबोर्ड इवेंट आपके सामने आया एक ऑब्जेक्ट, यहां पर आया is true alt key true, क्योंकि मैंने ऑल्ट की यहां पर प्रेस की थी। अब यहां पर मतलब यह है कि कीबोर्ड इवेंट डॉट ऑल्ट की, आपको पता है ना आपके ऑब्जेक्ट या कोई भी एलिमेंट अगर आपको एक्सेस करना है तो आपको डॉट लगाना होता है। So keyboard event dot alt key अगर हम चेक करेंगे और अगर वो ट्रू होता है तो इसका मतलब हमने ऑल्ट की को प्रेस किया है। तो यही होती है आपकी प्रॉपर्टी। अब कैसे चेक करेंगे वो आप देखिए। तो यहां पर अब हमें ये तो समझ में आ गया कि हमारे इवेंट में ऑल्ट की भी हमारे पास आ रही है अगर हम ऑल्ट की को प्रेस करते हैं तो। सो अगर हम लिख देंगे इवेंट डॉट ऑल्ट की इस प्रकार से ऑल्ट की, तो देखेंगे क्या आएगा हमारे पास। रिफ्रेश करते हैं, कंसोल को हम वापस से ऑन करते हैं इस प्रकार से। सो जैसे ही मैंने ऑल्ट की को प्रेस किया तो यहां पर आपका ट्रू देखने को मिल गया। अगर मैं यहां पर ऑल्ट की जगह कोई और की को दबाता तो आपको फॉल्स देखने को मिलेगा। सो इस प्रकार से यहां पर आप कंडीशन दे सकते हैं कि इफ अगर आपका ऑल्ट की, यहां पर लिख दीजिए इफ अगर इवेंट डॉट ऑल्ट की अगर आपको मिलता है और अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती है तो आप कुछ भी यहां पर प्रिंट कर सकते हैं। जैसे कि हम लिख रहे थे ना पहले document dot get element by ID इस प्रकार से लिख रहे थे, और आईडी हमारी पैराग्राफ की थी पी ए आर इस प्रकार से, और यहाँ पर आप इनर एच टी एम एल पे लिख देते थे, इनर टेक्स्ट नहीं था, इनर एच टी एम एल था। और यहाँ पर आप लिख रहे थे क्या कि ऑल्ट की प्रेस, यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि ऑल्ट की प्रेस्ड इस प्रकार से, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज और समझिए कि आप document dot get element by ID हर बार लिखेंगे क्या, नहीं लिखना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, क्या एक वेरिएबल बना लेते हैं। सो लिख देते हैं वेर एक्स इस प्रकार से, और इसके अंदर हम document dot get element by ID यहां तक हम ले लेते हैं इस प्रकार से। तो कट किया, यहां पेस्ट किया, सेमीकोलन लगाया। अब हमें करना क्या है कि यहाँ जो आपका एक्स यहां पर हम लिख देंगे और डॉट इनर एच वही काम करेगा। सो इस पूरे को हम क्या करते हैं, दोबारा से यहां से कॉपी कर लेते हैं और एल्स पार्ट बनाते हैं इफ कंडीशन का एल्स पार्ट, और यहां पर हम इसको पेस्ट कर देते हैं और यहां लिख देते हैं ऑल्ट की इज, एक sorry, alt key is not pressed इस प्रकार से। अगर ऑल्ट की दबाएंगे तो प्रेस दिखाएगा और नहीं दबाएंगे तो नॉट प्रेस दिखाएगा। कंट्रोल से सेव करते हैं, चलते हैं ब्राउजर पे, ठीक है। और अब अब कंसोल की जरूरत है नहीं, हटा देते हैं। अब हम दबाते हैं पहले ऑल्ट की, तो ऑल्ट की जैसे हम दबाया ऑल्ट की प्रेस, जब हम दबाएंगे कोई और की तो यहां पर आएगा ऑल्ट की इज नॉट प्रेस. आप इसी प्रकार से और भी प्रॉपर्टी जैसे कंट्रोल की है, शिफ्ट की है, उसको भी इसी प्रकार चेक कर सकते हैं। बहुत सिंपल तरीका है। इवेंट को हैंडल करना आपको सीखना है। फंक्शन जब आप बनाएंगे तो आर्ग्यूमेंट में आप इवेंट पास कीजिएगा, फंक्शन में इवेंट को रिसीव कीजिएगा और एक बार उसे कंसोल करके जरूर देखिएगा कि क्या क्या आपके पास, आपके पास क्या बोलते हैं उसे ऑब्जेक्ट में कौन कौन से एलिमेंट्स आ रहे हैं। उसके बाद आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। बहुत आसान तरीका होता है। तो alt key, control key, shift key, which code, देखिए हर एक की का एक कोड होता है, सो वो भी आप पता कर सकते हैं। और यहाँ पर एक और आपका मेथड आता है, जैसे कि ये प्रॉपर्टीज थी ऑल्ट की, एक मेथड होता है जिसका नाम होता है गेट मॉडिफाइड। मेरे हिसाब से यही होता है, अगर मैं भूल रहा हूं तो माफ कीजिएगा। सो गेट मॉडिफाइड आपका एक फंक्शन होता है जो कि Keyboard events का एक फंक्शन होता है। यहां पर क्या होता है कि हम डॉट लगाकर गेट मॉडिफाइड लिखते हैं और जो आपको क्योंकि वो फंक्शन है तो ब्रैकेट ऑन ऑफ होगा, उसके अंदर हम कैप्स लॉक, नम लॉक और स्क्रॉल लॉक लिखते हैं। यहां पर हम ये चेक करते हैं कि कहीं आपका कैप्स लॉक ऑन तो नहीं है, कहीं आपका नम लॉक ऑन तो नहीं है, कहीं आपका स्क्रॉल लॉक ऑन तो नहीं है या ऑफ तो नहीं है। सो ये भी आप कर सकते हैं। कीबोर्ड इवेंट बहुत अच्छी तरीके से आपको मैंने बता दिया है, थोड़ी बहुत चीजें रह गई हैं तो वो मुझे नहीं लगता इस वीडियो में बताने लायक है क्योंकि आप, आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर कोई कोई डाउट रह जाएगा और आगे कभी जरूरत पड़ेगी तो हम उसे वहां पर क्लियर कर देंगे। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही रहने देते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है प्लीज वीडियो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगली वीडियो में हम आपसे फिर से मिलते हैं एक धमाकेदार टॉपिक के साथ। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, Jai_Hind।